हेलो एवरीवन, आज हम लेकर आए हैं अपने 30 डेज इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स की क्लास 26। आज हम जानेंगे इंग्लिश का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो कि है Modals. इसके बिना आपका इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स अधूरा है। आज हम सभी Modals तो कवर नहीं करेंगे, बस हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट वाले Modals कवर करेंगे जो कि आपकी स्पीकिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, जैसे कि must, should, can, could, may and might. तो चलिए बिना कोई देरी किए शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Modals होता क्या है। Modals का प्रयोग वाक्य में मेन वर्ब के साथ किया जाता है ताकि किए जाने वाले काम की समर्थता, एबिलिटी, संभावना, पॉसिबिलिटी, निश्चितता, सर्टेनिटी, इजाज़त, परमिशन और आवश्यकता मतलब नेसेसिटी को दर्शाया जा सके। इन सभी की क्लैरिटी आपको इनके एग्जाम्पल्स के साथ हो जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट Modals की तरफ। सबसे पहले हम देख लेते हैं मे एंड माइट को। हम इन सभी Modals की कंपैरेटिव स्टडी करेंगे ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, इनके डिफरेंसेस और इनके यूजेस आपको लाइफ टाइम तक याद रहें। मे एंड माइट को हम इसलिए साथ में ले रहे हैं क्योंकि इनका यूज सेम केसेस में किया जाता है, बट फिर भी इनमें डिफरेंस है क्योंकि कंडीशंस अलग-अलग होती हैं। मे का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है, मतलब 50-60% तक पॉसिबिलिटी जहाँ पर होती है वहाँ पर हम मे का प्रयोग करते हैं, और माइट का प्रयोग हम करते हैं जहाँ पर पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है, लाइक 10 टू 15% जहाँ पर पॉसिबिलिटी हो वहाँ पर हम माइट का यूज़ करते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स ताकि आपको ये और अच्छे से क्लियर हो जाए। सबसे पहले हम स्ट्रक्चर को समझ लेते हैं। Subject plus may plus verb की first form plus other words. जी हाँ, हम हमेशा मे एंड माइट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं। तो आइए देखते हैं example. He may come today, वह आज आ सकता है, मतलब उसके आने की आज संभावना है, इसलिए हमने मे का यूज किया है। माइट का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। Subject plus might plus verb की first form plus other words. Example देखते हैं। He might come today, शायद वह आज आ सकता है। क्योंकि अब हमने मे को माइट से रिप्लेस कर दिया है तो इसलिए सेंटेंस में शायद आ गया है, मतलब पॉसिबिलिटी बहुत कम हो चुकी है उसके आने की, कि शायद आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, तो इसलिए लेस पॉसिबिलिटी की कंडीशन में माइट यूज होता है। अब हम देखते हैं मे एंड कैन की कंपैरेटिव स्टडी को। मे एंड कैन का भी यूज लगभग सेम है, बट कंडीशंस अलग-अलग हैं। जैसे कि हमने बताया है कि सिचुएशन अलग-अलग होती हैं इनके यूज करने की। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि परमिशन के लिए मे एंड कैन का यूज कैसे कैसे किया जाता है। चलिए देखते हैं examples. May I come in sir, मतलब यहाँ पर आप बहुत ही फॉर्मल वे में परमिशन मांग रहे हैं। अक्सर जब आप किसी ऑफिस में जाते हैं या फिर स्कूल कॉलेज में होते हैं या फिर अपने से किसी सीनियर से बात कर रहे हैं तो आप मे का ही यूज़ करेंगे, क्योंकि यह फॉर्मल वे है। बहुत ही रिस्पेक्टफुल जहाँ पर आपको दिखना है वहाँ पर आप मे का यूज़ करेंगे, वहाँ पर आप कैन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, आपका इंप्रेशन बहुत रॉन्ग जाएगा। May I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। May I have your book. अब यहाँ पर भी आप परमिशन मांग रहे हैं बहुत ही डिसेंट वे में, बहुत ही फॉर्मल वे में, क्या मुझे आपकी किताब मिल सकती है? तो चलिए बढ़ते हैं कैन की तरफ और आप इनके डिफरेंस को और अच्छे से समझ सकेंगे। Can I go now? अब यहाँ पर आप फ्रेंडली वे में पूछ रहे हैं, इनफॉर्मल वे में पूछ रहे हैं कि क्या मैं जा सकता हूँ। आप अक्सर अपने फ्रेंड से और अपने से छोटे से ऐसे ही बात करते हैं कि भाई क्या मैं जा सकता हूँ। जहाँ पर कोई रिस्पेक्ट का इशू नहीं होता है वहाँ पर आप कैन का यूज़ करें, और अगर आपको रिस्पेक्ट दिखानी है तो आप मे का यूज़ करेंगे। बस आपने इतना सा कॉन्सेप्ट समझना है। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। You can sit here. अब आप परमिशन दे रहे हैं कि तुम यहाँ बैठ जाओ, तो इसलिए हमने कैन का यूज़ किया है। आपके इस वीडियो के एंड तक सभी क्वेरीज, सभी जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे और आपको ये सभी Modals लाइफ टाइम के लिए याद हो जाएंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आज हमने एक बहुत छोटा सा टारगेट रखा है 50 लाइक्स का, तो देखते हैं कि आप ये टारगेट कितनी देर में पूरा करते हैं। तो बढ़ते हैं अपने कॉन्सेप्ट की तरफ। अब हम स्टडी करेंगे कैन एंड कुड की। इन दोनों का भी यूज़ लगभग सेम है बट फिर भी डिफरेंस है। आइए देखते हैं कैसे। एबिलिटी के लिए मतलब समर्थता के लिए कैन एंड कुड दोनों का ही यूज़ किया जा सकता है, बट सिचुएशन इन दोनों की अलग-अलग है। तो आइए समझते हैं। एबिलिटी का यूज़ होता है प्रेजेंट फॉर्म में, कैन का यूज़ होता है उस एबिलिटी के लिए जहां पर हम प्रेजेंट में बात कर रहे हैं। For example, I can speak English, मैं अंग्रेजी बोल सकती हूँ। मैं आज के टाइम की बात कर रही हूँ, इसलिए हमने कैन का यूज़ किया है। कुड हम उस समय यूज़ करेंगे जब आप किसी अपनी पास्ट की एबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं, जैसे कि I could jump high in my childhood, मैं बचपन में ऊंचा कूद सकता था। मतलब आप अपनी एबिलिटी बता रहे हैं कि मैं बचपन में ऐसा कर सकता था, ठीक है, तो इसलिए हमने कुड का यूज़ किया है। तो आइए बढ़ते हैं आगे। परमिशन के लिए भी हम कैन एंड कुड दोनों ही यूज़ करते हैं, बट देखते हैं कि क्या डिफरेंस है। जहां पर आपको इनफॉर्मल वे में मतलब फ्रेंडली वे में पूछना है तो आप कैन का यूज़ करेंगे। मैंने यहाँ पर इनफॉर्मल को फ्रेंडली इसलिए लिखा है ताकि आप और अच्छे से समझ सकें, आपको किसी तरह का डाउट ना रहे कि इनफॉर्मल क्या होता है या फॉर्मल क्या होता है, ठीक है। फ्रेंडली होता है जहाँ पर आप आपस में फ्रेंड्स में कोई बात कर रहे हैं या फिर अपने से छोटे से बात कर रहे हैं, जहाँ पर कोई भी रिस्पेक्ट का चक्कर नहीं होता है, रिस्पेक्ट का इशू नहीं होता है, तो आप वहाँ पर कैन का यूज़ करेंगे। For example, you can use my mobile, तुम मेरा मोबाइल उपयोग कर सकते हो या फिर यूज़ कर सकते हो। मतलब आप परमिशन दे रहे हैं फ्रेंडली वे में, हाँ भाई आप मेरा मोबाइल यूज़ कर सकते हो, तो इसलिए आपने कैन का यूज़ किया है। आइए देखते हैं एक और example. Can we talk for a while, क्या हम कुछ देर बात कर सकते हैं। यहाँ पर आपने बहुत ही फ्रेंडली वे में एक परमिशन मांगी है कि भाई क्या हम बात कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कुड के लिए। कुड का प्रयोग परमिशन के लिए उस समय किया जाता है जहां पर आपने बहुत ही पोलाइट वे में कोई परमिशन मांगनी है या फिर परमिशन देनी है। For example, could I borrow your car, मतलब आप किसी से उसकी कार बोरो कर रहे हैं तो ऑब्वियस है कि आपको बहुत ही ज़्यादा पोलाइट होना पड़ेगा कि वो आपकी रिक्वेस्ट मान लें, तो इसलिए आपने कहना है could I borrow your car, क्या मैं आपकी कार उधार ले सकता हूँ। I hope कि आपको ये सभी डिफरेंसेस और इनके यूज़ बहुत अच्छे से क्लियर हो रहे हैं। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। अब हम देखते हैं कुछ और इनके डिफरेंसेस एंड यूजेस। कैन का यूज़ हम रिक्वेस्ट के लिए भी कर सकते हैं जहां पर आपको फ्रेंडली वे में मतलब इनफॉर्मल वे में रिक्वेस्ट करनी है। For example, can you help me, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। अब आप अपने किसी फ्रेंड से या फिर अपने से छोटे से बात कर रहे हैं, इसलिए आपने कैन का यूज़ करना है। आइए देखते हैं एक और example, can we have lunch together. अब आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि क्या हम साथ में लंच कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कुड का। कुड का प्रयोग रिक्वेस्ट के लिए उस समय करना होता है जब आपको बहुत ही पोलाइटली कोई रिक्वेस्ट करनी है। For example, could you help me, मतलब आप बहुत ही डिसेंट वे में बहुत ही पोलाइटली उनसे पूछ रहे हैं कि क्या आप मेरी मदद कर सकते हो, तो इसलिए आपने कुड का यूज़ किया है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, could you bring me a glass of water, क्या आप मुझे एक ग्लास पानी दे सकते हो। अब यहाँ पर आप अपने से किसी बड़े से रिक्वेस्ट कर रहे हैं या फिर किसी स्ट्रेंजर से बात कर रहे हैं ताकि आप पोलाइट दिख सकें, इसलिए आप कुड का यूज़ करेंगे। अब हम देखते हैं Different uses of May, मतलब मे का आप अलग-अलग कैसे यूज़ कर सकते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले हमने जान लिया है कि पॉसिबिलिटी के लिए मे का यूज़ होता है। जहाँ पर पॉसिबिलिटी हाई होती है, लगभग 50 टू 60% पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। For example, the sky is cloudy, it may rain today. आसमान में बादल छाए हैं, आज बारिश हो सकती है। तो मतलब बादल छाए हैं तो पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है कि आज बारिश हो, तो इसलिए आपने मे का यूज़ किया है। परमिशन के लिए भी आप मे का यूज़ करते हैं जब आपने बहुत ही पोलाइट वे में, मोर पोलाइट वे में कोई परमिशन लेनी या देनी है। आइए देखते हैं example, may I leave now. अब आपने बहुत ही पोलाइट वे में परमिशन लेनी है, क्या मैं अब जा सकता हूँ, तो इसलिए आप मे का यूज़ करेंगे। आप कैन यहाँ पर नहीं लगा सकते कि कैन आई लीव नाउ, ये बहुत ही ज़्यादा गलत साउंड करेगा क्योंकि यहाँ पर आप किसी अपने से बड़े से या अपने बॉस से पूछ रहे हैं, तो इसलिए आपने मे का ही यूज़ करना है।
आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब आपने यहाँ पर बहुत ही पोलाइट वे में परमिशन देनी है, आप कैसे कहेंगे? You may leave now, अब आप जा सकते हैं। आइए देखते हैं आगे। रिक्वेस्ट के लिए भी हम मे का यूज़ करते हैं, जहाँ पर आपने बहुत ही पोलाइट वे में कोई रिक्वेस्ट करनी है, जैसे कि मे आई हेल्प यू, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, मे आई डू दिस, क्या मैं यह कर सकता हूँ। अब यहाँ पर आप अपने से किसी बड़े से बात कर रहे हैं या फिर किसी स्ट्रेंजर से बात कर रहे हैं जहाँ पर आपको बहुत ही पोलाइट दिखने की ज़रूरत है, तो इसलिए आप मे का यूज़ करेंगे। मे का यूज़ विशेज़ के लिए भी किया जाता है। For example, may God bless you, भगवान आप पर कृपा करें। मे यू लिव लॉन्ग, आपकी उम्र लंबी हो। ये सभी एग्जाम्पल्स तो आप अक्सर देखते ही होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। अब हम जानते हैं different uses of should. Should भी बहुत इंपॉर्टेंट एक मॉडल है जो कि हमारी लाइफ से बहुत ही ज़्यादा जुड़ा है और हम इसका यूज़ अक्सर करते हैं। तो चलिए समझते हैं इसके अलग-अलग और अच्छे यूजेस। एडवाइस के लिए भी हम शुड का यूज़ करते हैं। For example, you should avoid smoking, आपको धूम्रपान से बचना चाहिए। मतलब हम यहाँ पर एडवाइस कर रहे हैं उन्हें कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है, या फिर ऐसा करना चाहिए। हम इन सभी को नेगेटिव या इंट्रोगेटिव हर फॉर्म में बना सकते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अफर्मेटिव मतलब सिंपल सेंटेंसेस ही बना सकते हैं, आप सिंपल नॉट लगाकर भी इनका आसानी से नेगेटिव और इंट्रोगेटिव बना सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। You should drink eight to ten glass of water a day, आपको दिन में 8 से 10 ग्लास पानी पीना चाहिए। अब ये भी आप एडवाइस करें कि ये आपकी हेल्थ के लिए अच्छा है, आपको ये करना चाहिए। नेक्स्ट है सजेशन के लिए। सजेशन के लिए भी हम शुड का यूज़ करते हैं। जब हम किसी को कुछ सजेस्ट करते हैं तो आप शुड का प्रयोग करेंगे। आइए देखते हैं। You should practice English daily, आपको रोज़ अंग्रेजी का अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि अभ्यास करने से, प्रैक्टिस करने से आपकी फ्लुएंसी अच्छी होगी, तो इसलिए आप उन्हें सजेस्ट कर रहे हैं कि आपको ऐसा करना चाहिए। आइए एक और एग्जांपल देखते हैं। You should go with that red dress. अगर आपका कोई फ्रेंड सजेशन मांग रहा है कि आपके हिसाब से उसे क्या लेना चाहिए, तो आप उसे ऐसे सजेस्ट करेंगे, you should go with that red dress, आपको वह लाल ड्रेस लेनी चाहिए। ऑब्लिगेशन के लिए भी आप शुड का प्रयोग करेंगे, जहां पर आपके किसी कर्तव्य के बारे में बात हो रही है, आपकी किसी ड्यूटी के बारे में बात हो रही है, वहां पर भी आप शुड का यूज करेंगे। आइए देखते हैं। We should obey our parents, हमें अपने माता-पिता की बात माननी चाहिए। अब ये हमारा कर्तव्य है, तो इसलिए आप यहाँ पर शुड का यूज करेंगे। आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। We should follow traffic rules, हमें यातायात नियमों का पालन करना चाहिए। अब ये भी हमारी एक ड्यूटी है कि हमें सभी नियमों का पालन करना चाहिए, तो इसलिए भी यहाँ पर हम शुड का यूज करेंगे।
एक्सपेक्टेशन के लिए मतलब प्रोबेबिलिटी के लिए भी हम शुड का यूज़ करते हैं। जब हम किसी से कुछ एक्सपेक्ट करते हैं या फिर कोई प्रोबेबिलिटी दिखाते हैं तो वहाँ पर भी हम शुड का यूज़ करते हैं। आइए देखते हैं कैसे। He should be at home by now, वह अब तक घर पर होना चाहिए। अब यहाँ पर आप एक अंदाज़ा लगा रहे हैं, कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद ऐसा होना ही चाहिए, तो इसलिए आप यहाँ पर शुड का यूज़ करेंगे। अब हम देखते हैं शुड एंड मस्ट के बीच में डिफरेंसेस और उनके यूजेस। शुड और मस्ट का भी यूज सेम सेंस के लिए किया जाता है, चाहिए के लिए। जहाँ पर आपको कुछ करना चाहिए या फिर जाना चाहिए, मतलब चाहिए की सेंस होती है, वहाँ पर हम शुड और मस्ट दोनों का यूज़ करते हैं। बट इन दोनों की जो सिचुएशन है या कंडीशंस हैं वो अलग-अलग हैं। तो आइए समझते हैं कैसे। जो शुड है वह एडवाइस के लिए यूज़ किया जाता है, मतलब जहाँ पर आप किसी को कुछ सजेस्ट कर रहे हैं, कुछ एडवाइस कर रहे हैं कि आपको ऐसा करना चाहिए। बट मस्ट होता है जहाँ पर आप फोर्सफुली उसे कह रहे हैं कि नहीं, आपको ये करना ही चाहिए, ये आपके लिए ज़रूरी है। मतलब जहाँ पर कोई काम ज़रूरी होता है वहाँ पर हम मस्ट का यूज़ करते हैं। तो आइए समझते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से। यू शुड स्टडी, तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए। अब हम नॉर्मली उन्हें एडवाइस कर रहे हैं कि हाँ भाई ऐसा आपको करना चाहिए। बट अगर हम कहें you must study to clear the exam, अब आप उन्हें फोर्सफुली कह रहे हैं कि परीक्षा पास करने के लिए तुम्हें पढ़ना ही चाहिए। अब यहाँ पर ये उनकी एक ज़रूरत बन गई है, ये उनके लिए ज़रूरी है, तो इसलिए आप यहाँ पर मस्ट का यूज़ करेंगे। आइए समझते हैं एक और example. You should go there, तुम्हें वहाँ जाना चाहिए। अब यहाँ पर हम उन्हें नॉर्मली बोल रहे हैं कि हाँ भाई ऐसा आपको करना चाहिए, आपको वहाँ जाना चाहिए। बट अगर हम कहें you must go there to help them, उनकी मदद के लिए तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, तो अब ये हम फोर्सफुली उन्हें कह रहे हैं कि हाँ भाई तुम्हें ऐसा करना ही चाहिए, ये तुम्हारे लिए ज़रूरी है, वहाँ पर जाकर तुम्हें उनकी मदद करनी चाहिए, तो इसलिए हम यहाँ पर मस्ट का यूज़ कर रहे हैं। आई होप कि आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर कोई क्वेरी है तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं आप। आपका जो भी डाउट है, जो भी क्वेरी है वो सॉल्व की जाएगी, क्लियर की जाएगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।